उत्तर प्रदेश बढ़ते अपराधों के मामले में नंबर वन पर तो है ही, साथ ही अब घोटालों में भी नंबर वन बनने की तैयारी दिखा रहा है। नमस्कार, मेरा नाम काजल है और आप देखना शुरू कर चुके हैं Equality News. जी हाँ, उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर जिले में बीते फरवरी, मार्च और अप्रैल महीने में एम्बुलेंस कागजों में खूब दौड़ी और एम्बुलेंस 108 और 102 से जुड़ा फर्जीवाड़ा अब सामने आया है। सेवा प्रदाता कंपनी लक्ष्य पूरा करने के लिए फर्जी घायलों और मरीजों के नाम पर पीसीआर भरकर उनको जिला अस्पताल, जिला महिला अस्पताल और राजकीय मेडिकल कॉलेज पहुंचाने का काम कर रही है। इसके तहत करीब 4815 मरीजों को फर्जी तरीके से अस्पताल में भर्ती भी करा दिया गया, साथ ही शासन से भुगतान लेने का दावा भी कर दिया गया। शक होने पर जांच हुई तो सच सामने आया। दरअसल आपको बता दें कि एम्बुलेंस सेवा प्रदाता कंपनी को सरकार की ओर से मोटा भुगतान किया जाता है। इस भुगतान का आधार एम्बुलेंस के जरिए अस्पताल पहुंचाए गए मरीजों की संख्या होती है। जिले में 41 एम्बुलेंस 102 और 36 एम्बुलेंस 108 के अलावा दो एम्बुलेंस एएलएस है। अब एम्बुलेंस 102 और 108 सेवा प्रदाता कंपनी के कर्मचारियों की निजी एम्बुलेंस चालकों से साठगांठ रहती है। निजी अस्पताल हो या फिर राजकीय मेडिकल कॉलेज, इनके बाहर निजी एम्बुलेंस खड़ी रहती है। कॉल करने पर सरकारी एम्बुलेंस समय पर नहीं पहुंचती और मजबूरन मरीज या घायल को निजी एम्बुलेंस का इस्तेमाल करना पड़ता है। शासन स्तर तक ये भी शिकायत पहुंची है कि निजी एम्बुलेंस से आने वाले मरीजों का पीसीआर भी सेवा प्रदाता कंपनी दर्ज करा लेती है और इसके एवज में सरकार से भुगतान ले लेती है। हमने ऐसी तस्वीरें भी देखी है जिसमें कई बार लोग मरीजों को मोटरसाइकिल, खटिया, चार पहिया साइकिल या फिर कंधे पर लादकर चलकर अस्पताल पहुंचे हैं, जो बड़ी विडंबना तो है ही, साथ ही सरकार के स्वास्थ्य सेवाओं की पोल खोलती है। फिलहाल स्वास्थ्य महानिदेशक ने इस संबंध में जांच के आदेश भी दिए हैं। अपर निदेशक स्वास्थ्य सेवाओं के निर्देशन में टीम फरवरी, मार्च और अप्रैल 2022 में एम्बुलेंस में अस्पतालों को पहुंचाए गए मरीजों की पड़ताल करेगी। अब इस विषय पर आपकी क्या राय है, हमारे साथ कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। अभी के लिए इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात। तब तक के लिए आप देखते रहिए Equality News. खबरों को और भी विस्तार से देखने के लिए आज ही हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।